आज की वीडियो में हम लोग 3 अक्टूबर को हुए MTX एक्जाम का कोस्चन एनलेसिस करेंगे यह कोस्चन चात्रोदारा बेजा गया है अगर आपका भी एक्जाम हो गया है तो आप भी कमेंट के माध्यम से अपना कोस्चन भेज सकते हैं ठीक है उसके पहला कोस्चन है दुन मेन है परकास के उपिओक कर भूजण तैयार करते हैं उन्हें डाट-ाट करके दिया है रूम में जाना जाता जालनी क्या कहा जाता है तो जो अपना भी स्वें बनाते इसको सो पोछी कहा जाता इसके बात अगला कोस्चन है मैध का इसमें ऑगे 70 पर गंटे कि गत से चल रहे ट्रेन में बैठे बेखत को यह पता चलता कि एक मालगाड़ी ट्रेन जो उसके विप्रेद दिशा में चल रहे है उसे 9 सेगंड में पार कर लेती है यदि मालगाड़ी 280 मीटर लंबी है तो उसकी चाल गयात कीजिए ठीक है जानि कि दो ट्रेन है इसमें एग में आदमी बैठा और एक उसकी अपोजिक साइड से यानि विप्रेद दिशा से आ रहे है मालगाड़ी ट्रेन में बैठे बेखत को 9 सेगंड में पार पर लेती है और मालगाड़ी की लंबाई जो है 280 मीटर है ठीक है तो इसको कैसे साल करेंगे सबसे पहले हम देखें कि हम सापच चल घ्याद करेंगे ठीक है सापच चल मतलब होता है कि दूनों ट्रेनों का उसमें जुआ होगा ठीक है चाल तो यहाँ पर हम लोग चल बराबर क्या होता है दूरी बठा समय ठीड है चल बर्बर होता हूं दूरी बठा समय यहां पर हमारा दूरी किया हो जायगा 280 मीटर और समय नौ से ठीड है कि इसको एसा लग लेगे 289 बटे नौ ठीक है अब यह जो हमारा मीटर पर सिकेंड में है तो इसको हम को किलो परति घंटा में बदलने के लिए 18 बटे 5 का गुड़ा करना पड़ेगा ठीक है कि तब यह हमारा किलो मीटर परति घंटे में आएगा तब इसको हम कट कर सकते हैं 9-11 को यह दो हो गया है आप कि उसके पास से इसको कर देंगे तो 25 अ उसके पाद 35 ठीक है यह आ गया यानिकि 56 गुड़े दो बराबर हमारा कितना हो जाएगा 112 कीमी पर आवर होगा ठीक है यह निकला दोनों ट्रेनों का चाल मिला के ठीक है तो इसमें से एक ट्रेन का तो दिया है 70 किलो मीटर पर दी घंटा ठीक है तो उसको इसमें से माइनस कर देंगे 112 में से कि 112 में से 70 हमको माइनास कर देना है तो आजाएगा हमारा 42 कीमी परावर ठीक है यह आ गया मालगाड़ी की वास्तविक चाल ठीक है उसके बाद हमारे समने अगला कोश्या नहीं कि यह रिजिनिंग का है इसमें देखिए स्रिंकला एक दिया है इसमें एक जो है संख्या गलत है ठीक है वो स्रिंकला से मैजने कर रही उसको हमको पता करना है ठीक है तो इसमें अगर हम स्रिंकला की बात करेंगे तो 16 हमारा है 16 में अगर हम पलस 6 करेंगे तो 22 हो जा रहा है ठीक है 22 में पलस 8 करेंगे तो 30 हो जा रहा है ठीक है उसी तरह से अगर 30 में हम लोग 10 पलस तो 40 आना चाहिए वहां पर 45 दिया है लेकिन अब भी हमको पता नहीं है कि 40 रहेगा कि 45 ठीक है आगे भी देखते हैं अगर 40 में हम लोग 12 एड़ करेंगे तो हो जाएगा 42 ठीक है 52 में अगर हम लोग 14 एड़ करेंगे तो हो जाएगा 16 ठीक है तो इस हिसाब से जो हमारा सिरिंखला यही बन रहा है कि दो दो संख्या जो एड़ हो रही जैसे 6 हुआ तो 6 के बाद 2 और करेंगे तो 8 हो जाएगा ठीक है 8 के बाद 2 और करेंगे 10 हो जाएगा इस तरह से जो है सम संख्याओ का जो है इसमें जोडते जा रहे हैं और सिरिंखला बनती जा रहे ठीक है तो इसलिए 45 जो हमारा गलत अंसर होगा उसके बाद अगला कोश्चन है इसमें दिया है यह सल्दा आपके इसलाम ने दिया है बत क्या सारे वर्ड उसमें है की नहीं इसमें डी जो है इसमें एक वर्ड है यल इसमें नहीं दिया है इसलिए हमारा आपस जो है डी होगा यह वाला वर्ड जो है इससे नहीं बनाया जा सकता है उसके बाद यह भी इसमें दिया है ब्राइट को इस तरह से लिखा जाता है तो कैसे लिखा जाएगा ठीक है तो इसको भी देख लेते हैं बी आर आई जी एच टी ठीक है नीचे लिख लेंगे हम लोग एफ इन इल डी इल पी अब इसमें हम लोग देखेंगे कि स्टिंक्ला क्या मुझे यह ठीक है देखें बी के बाद हम लोग अगर चार वड़ आगे जा जैसे बी सी डी इफ ठीक है चार वड़ आगे जाएंगे तो एफ आ जाएगा उसी तरह से इदर से यहन से उपर की तरफ जाएंगे चार वड़ आगे तो आर आ जाएगा ठीक है उसके बाद आई से तीन वड़ हम लोग इदर आएंगे तो हमारा आ जाएगा एल ठीक है उस जाना है थिक है उसके बाद कि यहां पर देखेंगे एच के बाद चाऊर्वर जो हमनों नीचे आएंगे और चारवर जो है उपर जाएगे यानि पी से पढ़ेंगे तो ती आ जाएगा थिक है हमारा क्या रहा है इस में हम कॉर्ण बार गड़ए एक बार जो है उपर से नीची की तरफ हम कुब चार बार पड़ना चार अचार उता में लिए लिखना उसके बार में लिकना यह उसके बार उपर ठीडिक है हो गया, R हो गया, A, I, N, ठीक है, तो इसका क्या बनेगा, यह हमको बताना, ठीक है, S से जो हम लोग 4 वोड आगे जाएंगे तो आजाएगा W, ठीक है, उसके बाद में इधर P है, P से हम लोग पढ़ना सुरू करेंगे, चार वोड जाएंगे आगे तो हमारा आजाएगा T, ठीक है, R से हम लोग 3 वोड पढ़ना आगे तो हो जाएगा हमारा U, उसके बाद यहां पर X आजाएगा, X से जो हम लोग 3 वोड आगे पढ़ना तो A जाएगा, ठीक है, उसी तरह से यहां पर I दिया है, I से 4 वोड आगे ह लोग जाएंगे तो आजाएगा हमारा हमारा एन ठीक है उसके बाद यहां पे लिखेंगे जे जे से हम लोग चार वोड़ा आगे पढ़ेंगे तो आजाएगा यहां इधर प्राण। अलाई दर्वाजा किस विरासत अस्थल में हैं ठीक है तो हमारी का मगबरा दिया ए विमें दिया महाबोध मन्देर समूंग सी कुतब मिनार डी लाल किला परिसर ठीक है तो इसमें हो जाएगा सी कुतब मिनार परिसर में ठीक है उसके बाद अगला यह है कौन सी कोश का है जुराहों का इस मारक समों किस राजवन से संबंदी था ठीक है तो आपसन इसमें चार दिये हैं पहला है चंदेल दूसरा है मुगल और सी है मौर डी है सुम ठीक है लेकिन हमारा अंसर होगा ए चंदेल ठीक है